नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel में। और आज हम आपको बताने जा रहे हैं SBI की पेंशन सेवा के बारे में। SBI pension सेवा जो है कि एक सर्विस शुरू की गई है SBI bank द्वारा अपने पेंशन धारकों के लिए, या जिनका भी पेंशन का खाता SBI में है तो वो इस सुविधा का लाभ उठा सकते हैं। तो हमारे वीडियो के अंत तक बने रहें और जानें कि कैसे आप तरह तरह की सुविधाओं का लाभ घर बैठे इस वेबसाइट के माध्यम से उठा सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि इस सुविधा का लाभ उठाने के लिए आपका खाता SBI में होना ज़रूरी है, भले ही आप किसी भी डिपार्टमेंट से रिटायर हुए हों और आपकी पेंशन SBI में आती हो। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको जाना है pensionseva.sbi website जो है इसके ऊपर जाना है। तो इस पर जब आप जाएंगे तो सबसे पहले आपका एक लॉगिन फॉर्म आएगा। लॉगिन फॉर्म में आपको कुछ नहीं करना है क्योंकि आप पहली बार आए हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो रजिस्ट्रेशन के लिए आप सबसे ऊपर देखेंगे यहाँ पे ये रजिस्ट्रेशन का लिंक है, इस पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपको एक नया पेज खुल के आएगा। इस नए पेज में आपको एक यूज़र आईडी बनानी है। यूज़र आईडी बनाने के लिए आपको जो एक यूज़र नेम यूनिक होना चाहिए वो सिलेक्ट करना है। आप इसमें भरेंगे अपना यूज़र नेम। मान लीजिए जैसे आपका नाम अनिल कुमार है तो अनिल कुमार तो सिंपल हो गया नाम आपका, तो वो मिलना मुश्किल हो जाएगा। तो आप अनिल कुमार 123 या अनिल कुमार XYZ करके कुछ भी आप यूज़र नेम डाल सकते हैं ताकि वो आपको मिल जाए आसानी से। उसके बाद आपको अपना अकाउंट नंबर भरना है इसमें, और इसके बाद जब ये आप चीज़ें भरेंगे नीचे तो हमने ये चीज़ें छुपा दी हैं क्योंकि सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन होती है, तो ये पर्सनल इन्फॉर्मेशन हम आपको यहाँ नहीं दिखा रहे हैं। फिर आपसे इसके नीचे जब आप जाएंगे तो डेट ऑफ बर्थ आपकी जो है जन्मतिथि और ब्रांच जिसमें आपका पेंशन आती है SBI का जो ब्रांच कोड है वो आपको इसमें डालना होगा। ब्रांच कोड आप जो है अपनी पासबुक पे देख सकते हैं, उस पर SBIN करके जो एक कोड होता है SBIN00 ऐसे करके कुछ होगा, तो आपको यहाँ डालना है। ब्रांच कोड नहीं लिखा है तो आप अपनी ब्रांच से ऐसे पता कर सकते हैं। इसके बाद आपको अपना ईमेल आईडी डालना है। ईमेल आईडी डालना ज़रूरी है क्योंकि इसके बगैर ये आपका लिंक जो है एक्टिवेट नहीं होगा, SBI की सर्विस आप नहीं शुरू कर पाएंगे। अगर आपका ईमेल खाता नहीं है तो पहले अपना ईमेल खाता बनाएं, उसके बाद ही इस प्रोसेस को करें।
इसके बाद जब आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपके पास आएगा यहाँ पे पासवर्ड बनाने का ऑप्शन। लॉगिन करने के लिए आपको एक पासवर्ड चाहिए होगा, तो ये पासवर्ड आपका केस सेंसिटिव है, यानी कि कुछ कैपिटल लेटर और कुछ स्मॉल लेटर जो जैसे आप लिखेंगे वो आपको याद रखने पड़ेंगे। तो ये पासवर्ड और जो यूज़र आईडी आपने बनाई थी उसे भी आपको याद रखना है लॉगिन करने के लिए। तो पासवर्ड आपका केस सेंसिटिव है, आप इसे बनाएं कुछ अपर केस, लोअर केस और न्यूमेरिक वैल्यू और स्पेशल कैरेक्टर डाल के। तो इसे बनाने के बाद जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे फिर आपके पास आएगा प्रोफाइल क्वेश्चन, यानी कि यदि आप कभी अपना पासवर्ड भूल जाते हैं, उसे रीसेट करने की ज़रूरत पड़ती है, तो आपको जो है प्रोफाइल में दिए गए क्वेश्चन का आंसर देना होगा। क्योंकि आपने ये पहले ही दिया होगा तो आपको ये पता होगा, तो आप पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं। तो इस तरह के दो क्वेश्चन होंगे, आप सेलेक्ट कर सकते हैं कोई भी दो क्वेश्चन और उनके आंसर आपको सेव करने हैं। उसके बाद आप फिनिश पे यहाँ पे क्लिक करना है, फिनिश के ऊपर। तो जैसे ही आप फिनिश पे क्लिक करेंगे तो आपका, यदि आपने सारी इन्फॉर्मेशन सही भरी है तो आपका एक मैसेज आएगा शो, वो करेगा कि आपका अकाउंट सक्सेसफुली बन गया है SBI pension portal पे, और आपको एक ईमेल भेजी गई है और ईमेल में एक लिंक है जिस पे आपको क्लिक करके अपना जो है अकाउंट एक्टिवेट करना है। तो अब इसके बाद आपको लॉगिन पे नहीं जाना है, आपको जो है अपनी ईमेल आईडी खोलनी है। अपनी ईमेल जो भी आपका ईमेल दिया है आपने एड्रेस, वहाँ पे जाना है। वहाँ पे आपको SBI की तरफ से एक ईमेल आई होगी जिसका लिंक, जिसमें एक लिंक दिया होगा, उस पे लिंक पे आपको क्लिक करना है और आपका अकाउंट जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा। जब आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाए तो उसके बाद आपको फिर से आना है SBI की पेंशन सेवा की साइट पे और इस बार आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। तो लॉगिन में जो आपने यूज़र आईडी बनाई थी, यूज़र आईडी डालनी है और पासवर्ड डालना है जो आपने पासवर्ड बनाया था, और ये कैप्चा जो ये कुछ कोड दिया होता है इसे डालने के बाद आपको यह लॉगिन पे क्लिक करना है। तो जैसे ही आप लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो आपकी जो पेज है वो डैशबोर्ड जो है SBI pension सेवा का खुल जाएगा, अगर आपने सही पासवर्ड और यूज़र नेम डाला है। तो ये आपकी जो सारी डिटेल यहाँ खुल जाएगी, बेसिक डिटेल जिसमें CPPC, आपका नाम वगैरह, ब्रांच और कैटेगरी जो भी आपकी होगी, इसके अलावा PPO number और जो डिटेल है वो सब आपको यहाँ पे नज़र आएंगी। तो आप देख सकते हैं इसमें आपकी जो पेंशन आखिरी कब आई है, उसके अलावा बेसिक पेंशन जो है आपकी, DA कितना आपका बनता है, कुल अमाउंट कितना है, और ये सारी चीज़ें आपको यहाँ देखने को मिलेंगी। इसके अलावा आप अपना देख सकते हैं आपने आधार सबमिट किया है नहीं किया है, और पैन कार्ड यदि दिया हुआ है तो उसका नंबर क्या है, और life certificate सबमिट करा है तो उसकी इंफॉर्मेशन यहाँ पे आपको मिलेगी।
इसके अलावा आपका जो मोबाइल नंबर है, कॉन्टैक्ट नंबर है, वो भी आपको यहाँ दिखेगा। तो ये सारी चीज़ें आप जो है डैशबोर्ड पे देख सकते हैं। डैशबोर्ड पे ये इन्फॉर्मेशन आप देखने के बाद जो है अब आप प्रोफाइल का जो ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक करेंगे। तो प्रोफाइल पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपकी जो प्रोफाइल की इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ खुल के आ जाएगी। प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन में आप अपना अकाउंट नंबर, PPO number और इससे संबंधित अपनी जन्मतिथि, ये सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं। इसमें नीचे आएंगे तो आपका जो डेट ऑफ रिटायरमेंट है, आपकी कैटेगरी क्या है और आखिरी पेंशन आपने कब मिली है, आपको पेंशन किस तरह की है, पेंशन का स्टेटस क्या है, एक्टिव है या नहीं है, आधार आपने जमा करा है नहीं करा है, पैन कार्ड का नंबर क्या है, आपका मोबाइल नंबर क्या है, आपकी ईमेल आईडी क्या है, आपका पता क्या है और ब्रांच कोड जिसमें आपका खाता है, वो सारी डिटेल, ब्रांच का नाम, CPPC code, CPPC name और जहाँ पे आपने जो है जो आपने नौकरी की है उसकी सारी डिटेल आपको यहाँ मिल जाएगी। तो इन सब चीज़ों को आप यहाँ देख सकते हैं। और ये सब चीज़ें चेक करने के बाद, प्रोफाइल डिटेल के बाद आप आएंगे यहाँ सर्टिफिकेट डिटेल का एक सर्टिफिकेट डिटेल का ऑप्शन होता है। तो इसमें जब आप क्लिक करेंगे सर्टिफिकेट डिटेल पे, यहाँ पर आप देख सकते हैं, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है। तो इसमें दिखाते हैं आपको क्या क्या देखने को मिलेगा। सर्टिफिकेट डिटेल पे आपकी जो डिटेल है वो सारी खुल जाएगी। इसमें आपके जो सर्टिफिकेट आपने जमा करे हैं नीचे आप आके देख सकते हैं। ये देखिए आपका life certificate है, ये इसकी वैलिडिटी कब से लेके कब तक है ये आपको बताएगा। और आपका जो एम्प्लॉयमेंट सर्टिफिकेट है वो भी आपका एक्टिव है, आपको दोबारा कब जमा करना है, ये सारी डिटेल आप जो है life certificate यानी कि सर्टिफिकेट में जाके देख सकते हैं। अब चलते हैं, अगला ऑप्शन इसमें है ट्रांजैक्शन क्रेडिटेड। तो आपके जो अकाउंट में ट्रांजैक्शन हुआ है, जो आपकी पेंशन आई है, वो आप यहाँ से देख सकते हैं। तो इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपकी प्रोफाइल खुलेगी। इसमें आप नीचे आएंगे तो आप सारा ट्रांजैक्शन देख सकते हैं अपना कि कब कब क्या क्या ट्रांजैक्शन हुआ है, कितनी कितनी पेंशन कब कब आई है। तो ये सारी डिटेल आप इसमें देख सकते हैं। ये देखिए मंथली आपकी इंस्टॉलमेंट कितनी की बनी है इसमें और कितनी पेंशन बनी है, कितना आपका टैक्स कटा है, तो ये सारी चीज़ें आप इसमें देख सकते हैं। तो ये ट्रांजैक्शन क्रेडिट डिटेल में आप ये सब चेक कर सकते हैं घर बैठे ही SBI की जो पेंशन सेवा वेबसाइट है उस पर जा कर के।
तो अब हम चलते हैं, आपका अगला ऑप्शन है arrear calculation शीट का। तो arrear calculation शीट जो है इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो इसमें आपको जो अलग अलग डिपार्टमेंट वाइज और अलग अलग कैटेगरी वाइज आप यहाँ से एरियर की जो कैलकुलेशन है उसे आप देख सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस पर आप क्लिक करके अपने डिपार्टमेंट वाइज या कमीशन वाइज जो है आप अपनी एरियर की शीट डाउनलोड कर सकते हैं। अब इसके बाद एरियर के बाद अब अगला ऑप्शन है पेंशन स्लिप का। तो बहुत लोगों को पेंशन स्लिप चाहिए होती है, वो नहीं मिल पाती या मुश्किल रहती है, तो आप यहाँ से अपनी पेंशन स्लिप भी डाउनलोड कर सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे पेंशन स्लिप पे, तो ये देखिए आप महीने महीने की अपनी डाउनलोड कर सकते हैं पेंशन स्लिप, या पूरे के पूरे साल की भी कर सकते हैं। तो ये आपको सेलेक्ट करना है मंथली या ईयरली। फिर इसके बाद आपको अपना साल सेलेक्ट करना है, कौन से साल की आप डाउनलोड करना चाहते हैं। तो ये सारी डिटेल सेलेक्ट करने के बाद जब सबमिट करेंगे आप तो आपको एक PDF download हो जाएगी, उसका लिंक आएगा यहाँ पे, आप उसे डाउनलोड करके देख सकते हैं पेंशन स्लिप अपनी। इसके बाद अब अगला ऑप्शन है आपका फॉर्म 16। तो देखिए बहुत लोगों को इसमें भी परेशानी होती है, फॉर्म 16 कैसे मिलेगा। तो ये सारी डिटेल आपको यहाँ पे मिल जाएंगी। फॉर्म 16 आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो ये देखिए इसमें आपको सारी डिटेल यहाँ पे मिल जाएगी कि कौन से साल का आपको जो है वो इसे फॉर्म 16 चाहिए, उसे आप सेलेक्ट करें यहाँ पे। और जब आप इसे सेलेक्ट करेंगे तो ये देखिए सारी आपका डिटेल आ जाएगी और ये डाउनलोड फॉर्म 16 का एक लिंक आएगा। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो पूरी PDF आपकी उस साल की डाउनलोड हो जाएगी। आप पिछले कई सालों का फॉर्म 16 डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये हुई फॉर्म 16 की बात। अब इसके बाद हम चलते हैं, आपका फॉर्म 16 हो गया तो अगली चीज़ है आपकी इन्वेस्टमेंट डिटेल। तो यदि आपने कोई इन्वेस्टमेंट करा हुआ है तो वो आप यहाँ से देख सकते हैं। आपने अगर कोई डिटेल सबमिट की हुई है तो इसे आप यहाँ से चेक कर पाएंगे। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो इसमें आप देख सकते हैं कि ये देखिए कम्यूटेशन अमाउंट और डिडक्शन अमाउंट, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे फाइनेंशियल डिटेल में देख सकते हैं। तो इन्वेस्टमेंट तो कुछ नहीं था, तो इसके बाद फाइनेंशियल डिटेल ऑप्शन में आप ये सारी चीज़ें देख सकते हैं। फाइनेंशियल डिटेल में आपका जो कम्यूटेशन कब से शुरू हुआ है और कब ख़त्म होगा, तो ये सारी चीज़ें आप जो देख पाएंगे फाइनेंशियल डिटेल ऑप्शन में देख पाएंगे।
तो फाइनेंशियल डिटेल के बाद आप अब इसमें पेंशन लोन में यदि आपने कोई पेंशन का लोन लिया है या लेना चाहते हैं तो उसकी सारी डिटेल आपको पेंशन लोन में मिल जाएगी। पेंशन लोन यहाँ से आप देख सकते हैं, हालांकि इस अकाउंट में पेंशन लोन नहीं है तो इसमें आप नहीं चेक कर पाएंगे। इसके बाद हम फिर से चलते हैं अपना होम पेज पे। ये देखिए प्रोफाइल डिटेल पे आ गए हम। यहाँ प्रोफाइल डिटेल पे आप फिर से आप सब कुछ अपना मंथली चेक कर पाएंगे। ये देखिए ये किस मंथ में आपकी क्या क्या पेंशन बनी है, कितनी हर महीने की, और इसके अलावा ये आपकी पर्सनल डिटेल, और ये देखिए यहाँ पे आपको ये मिल जाएंगे, आप जो है SMS alert पा सकते हैं, पेंशन स्लिप कैसे निकालें, तो ये सारी डिटेल आपको यहाँ इसमें मिल जाएंगी वेबसाइट पे। तो बहुत ही अच्छी वेबसाइट है, इसे आप ज़रूर इस्तेमाल करें। घर बैठे आप बहुत सारी सुविधाओं का लाभ उठा सकते हैं। और कोई यदि आपको कोई परेशानी हो तो आप हमें ज़रूर बताएं वीडियो के नीचे कमेंट में करके, और इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें यदि आपकी कोई सहायता हुई हो तो, और सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल ताकि अच्छे अच्छे वीडियो हम आपके लिए बना सकें और लगातार हम आपका मार्गदर्शन कर सकें। तो ये सब चीज़ें देखने के बाद अब अपने प्रोफाइल को लॉग आउट करना ना भूलें। तो जैसे ही आप सबसे ऊपर जाएंगे तो सबसे ऊपर नाम के पास जैसे ही आप यहाँ क्लिक करेंगे नाम के पास, तो यहाँ पे आपका ये साइन आउट का ऑप्शन आएगा, तो इसे क्लिक करना ना भूलें, जिससे आपका जो है लॉग प्रोफाइल बंद हो जाएगी और कोई इसे नहीं देख पाएगा। यदि आप पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं तो वो भी ऑप्शन आपको यहीं से मिल जाएगा। तो ये दोनों चीज़ें क्लिक करने के बाद जब साइन आउट पे आप क्लिक करेंगे तो ये आपका पेज जो है वापस से लॉगिन पे आ जाएगा, यानी कि आपकी प्रोफाइल बंद हो गई है। तो ये थी SBI की पेंशन सेवा की वेबसाइट, उसके बारे में हमने आपको जानकारी दी, आप क्या क्या सेवा का लाभ उठा सकते हैं। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलेंगे एक बार एक नई वीडियो में फिर से, तब तक के लिए धन्यवाद।